वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial आइडिया पेज के डिस्कशन पे। तो आज डेट है 6th April. देख लेते हैं न्यूज़। देखिए आज ना इधर राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों में ही आरबीआई के इन्फ्लेशंस के बारे में है। आपको पता होगा कि जो आरबीआई है हमारी, है ना, जो आर एक मिनट, जो आरबीआई है इसके है ना चार क्वार्टर्स चलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप मान लीजिए मई से चलता है नया क्वार्टर, मई, जून, जुलाई का एक क्वार्टर और अगस्त, सितंबर और अक्टूबर का एक क्वार्टर, उसके बाद नवंबर, दिसंबर और जैन का एक क्वार्टर, फिर फेब, मार्च और अप्रैल का लास्ट क्वार्टर। तो ये तीन तीन मंथ के चार क्वार्टर्स चलते हैं। तो अभी कौन सा लास्ट क्वार्टर चल रहा है जो आपका अप्रैल का चल रहा है, ठीक है। तो उसी का ही जो है काइंड ऑफ उससे पहले का जो थर्ड क्वार्टर था उसकी ग्रोथ करीब करीब seven percent, seven to eight percent रही है इकोनॉमिक की ग्रोथ थर्ड क्वार्टर्स में, ठीक है। मतलब दिसंबर, नवंबर, दिसंबर और जैन में, ठीक है। उसका डेटा फेब में निकला था। अब जो है फेब, मार्च, अप्रैल, अब मई, अप्रैल ख़त्म होके मई के आसपास जो है आपका फोर्थ क्वार्टर का निकलेगा। तो उसी के बारे में ही आर्टिकल है ये, ठीक है। नॉर्मल रूटीन वाला आर्टिकल है, ऐसा कुछ खास इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से नहीं है कि क्योंकि ये डेटा हर तीसरे चौथे क्वार्टर्स में चेंज होता रहता है, है ना। लेकिन एक पर्सपेक्टिव देखने पे ईजी रहता है जब हम इसमें छोटे-छोटे कीवर्ड्स भी होते हैं तो देख लेते हैं। तो देखिए अभी अप्रैल का मंथ लास्ट क्वार्टर शुरू हो गया है। तो इसमें मेनली राइटर ये बता रहे हैं कि आपका जो है एडवांस जो जीडीपी का एस्टिमेशन है लास्ट फरवरी में जो हुआ था ना, वो करीब करीब आपका एट परसेंट तक रहा है पूरे साल का, मतलब दो हज़ार तेईस का, ठीक है। लास्ट क्वार्टर जब जैन तक का डेटा फेब में निकला। तो अब ये लास्ट ये होप किया जा रहा है आने वाले टाइम पे जो अब लास्ट अप्रैल भी बचा है उसमें भी सेवन पॉइंट सिक्स तक तो ये आपकी जो ग्रोथ है वो बनी रहेगी मोमेंटम फोर्थ क्वार्टर तक, ठीक है। तो that means आपका पूरे साल दो हज़ार तेईस का इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो सेवन पॉइंट सिक्स से एट परसेंट तक मानी जा रही है कि इतना तो मेंटेन रहेगा ही रहेगा इकोनॉमिक ग्रोथ का। अब देखिए दूसरी बात, जो आपका जब, जो कंपोजिट परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है पीएमआई, पीएमआई करता क्या है ना, जो आपकी जितनी भी प्राइवेट कंपनीज है ना इनकी मंथली सर्वे होती है, ठीक है। इससे पता चलता है कि प्राइवेट सेक्टर्स में किस किस चीज़ों का जो है प्रोडक्शन बढ़ा, किन का इकॉन, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी रोल है हमारे इकोनॉमी के ग्रोथ में, है ना। तो उनका मंथली सर्वे ही कौन करता है आपका, ये जो आपका पीएमआई है, कंपोजिट परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स, ठीक। तो इसमें ये बोल-, बोला गया है कि इस पीएमआई में कि मार्च में अभी सिक्सटी वन पॉइंट एट परसेंट जो है इसका एक्सपेक्ट, अ, एक्सपांशन जोन था, सिक्सटी वन परसेंट जो है इसका एक्सपांड हुआ है। That means ये काफ़ी अच्छा अभी ग्रोथ कर रहा है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट अगर टैक्स कलेक्शन की बात करें, ब-, करें तो वो भी जो है काफ़ी सॉलिड परफॉर्मेंस दे रहा है, ठीक।
टिल मार्च तक। और अगर हम बात करें नॉन फार्म सेक्टर्स के, पर्टिकुलरली कंस्ट्रक्शन की बात करें, मैन्युफैक्चर की बात करें, फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें, ये सारे सेक्टर्स पिछले तीन क्वार्टर से अच्छे रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ एक को छोड़कर एग्रीकल्चर ग्रोथ जो कि 0.7% रहा है तेईस चौबीस के पूरे साल में, ठीक। खैर अगर हम बात करें एक्सपेंडिचर की साइड में तो जीडीपी ग्रोथ जो है वो लार्जली इन्वेस्टमेंट ड्रिवन पर डिपेंड करती है। स्पेशली आपके प्राइवेट कंजम्पशन जितना ज़्यादा होगा उतनी ही आपकी जो जीडीपी है वो ज़्यादा होगी, क्योंकि प्राइवेट कंजम्पशन जितना ज़्यादा होगा आपकी डिमांड उतनी ज़्यादा होगी, प्रोडक्शन उतना ज़्यादा होगा, तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, है ना, लोगों की इनकम जनरेट होगी, तो लोग जो है वापस खर्च करेंगे। तो इस तरीके से जो है प्राइवेट जो कंजम्पशन है वो बढ़ना आपका जीडीपी को इंडिकेट करता है। तो राइटर बता रहे हैं जो प्राइवेट कंजम्पशन है वो मेनली है आपके सस्टेनेबल ग्रोथ और एक की मॉनिटरेबल का काम करती है, ठीक है। कंजम्पशन बना रहना बहुत ज़रूरी है मार्केट में। अब क्रिसिल जो है एजेंसी की जो है रिपोर्ट है, इनके एक्सपर्ट्स ने ये बताया है कि इंडिया की जो ग्रोथ है ना वो कम से कम 6.8 रहेगी इस पूरे साल 2023-24 का जो ईयर था ख़त्म होगा जो अप्रैल में, वो 6.8 रहेगी, ठीक है। लेकिन इन्होंने बताया है कि आरबीआई का जो रेट कट है वो 2022-23 में इन्होंने जो रेट कट दिया था वो आने वाले 2024-25 में जाके इम्पैक्ट पड़ेगा। देखिए रेट कट क्या होता है, जो आपको पता होगा कि आरबीआई क्या करती है, आरबीआई बैंक्स को पैसा देती है, ठीक है, बैंक्स को पैसा देती है, तो जैसे जिसको हम सीएलआर बोलते हैं, एसएलआर बोलते हैं, ठीक है, cash reserve, cash liquidity ratio, statutory liquidity ratio. इससे क्या होता है, इन शॉर्ट अगर मैं सिंपली समझाऊँ आपको तो आरबीआई करती क्या है, बैंक को पैसा देती है। बैंक क्या करता है, जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, है ना, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं या फिर बिजनेसमैन कह लो या फिर जो है नॉर्मल इंडिविजुअल्स ले लो, उनको पैसा बोरो करती है। फिर ये लोग क्या करते हैं, अपने बिजनेस में या किसी भी चीज़ में जो है इन्वेस्ट करते हैं। अब जैसे इंडिविजुअल है तो लोग जैसे लोग हैं तो वो लोन लेते हैं किस चीज़ के लिए, वो घर लेंगे, अपना घर बनाएंगे या कुछ भी बनाएंगे, ठीक है, बिजनेस वाले बिजनेस में लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि आपके जो मार्केट होता है ना उससे पूरा जो है एक एक्टिविटी बनी रहती है, पैसे की जो है फ्लो चलता रहता है, ठीक। उसमें जो है अब डिपेंड करता है कि आरबीआई किस रेट पे, यानी ब्याज रेट जो है किस रेट पे जो है बैंक को पैसा दे रही है, ठीक है। अगर ज़्यादा हाई रेट हो गया, अगर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हाई रेट पे देगी ना तो क्या होगा, बैंक से लोग ना, चाहे वो बिजनेसमैन हो या फिर वो इंडिविजुअल हो, फैमिली मैन हो, वो नहीं लेंगे ज़्यादा, क्योंकि इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है, बैंक इनको लोन भी देगा तो ज़्यादा पैसे में देगा, है ना, ज़्यादा तो लोगों को बर्डन पड़ेगा और लोगों को वापस बैंक को भी चुकाना होता है। बैंक किसको चुकाएगा, आरबीआई को चुकाएगा, ठीक है। तो इससे कहीं ना कहीं मार्केट का जो है एक ग्रोथ जो होती है वो रुक जाती है, ठीक है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि 2022 के लास्ट में और फरवरी 2023 जो पिछले साल गया उसका जो रेट है वो इम्पैक्ट बढ़ेगा आने वाले साल में, यानी 2024 के एंड या शुरुआत में जो है इसका इम्पैक्ट बता रहे हैं कि पड़ेगा, स्पेशली किस पे, ग्रोथ रेट पे आपको दिखेगा, ठीक है। खैर इसके अलावा जो है राइटर ये बता रहे हैं कि जो लोअर फिस्कल डेफिसिट होता है, देखिए फिस्कल डेफिसिट क्या होता है आपके कि, कि आपकी जो पहली बात अगर हम बात करें कि जो फिस्कल डेफिसिट है वो होता क्या है, तो ये होती है कि गवर्नमेंट जो है उनकी इनकम क्या है, ठीक है, और उनका जो है एक्सपेंडिचर या आउटगोइंग है वो क्या है। देखिए अगर ये फिस्कल डेफिसिट, अगर आपका इनकम कम है, ठीक है, इनकम कम है, एक मिनट, फिस्कल डेफिसिट, अगर आपकी इनकम कम है और आपका एक्सपेंडिचर ज़्यादा है तो that means आपका फिस्कल डेफिसिट है, ठीक है। अगर इनकम ज़्यादा है और एक्सपेंडिचर कम है that means आपका फिस्कल डेफिसिट नहीं है, फिस्कल सरप्लस है आपका, ठीक है, क्योंकि इनकम ज़्यादा है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि लोअर फिस्कल डेफिसिट ना, देखिए हमेशा ना आपको लगेगा कि इनकम हमारा ज़्यादा होना चाहिए और डेफिसिट हमारा यानी एक्सपेंडिचर हमारा कम होना चाहिए, ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, नहीं, लेकिन इकॉनमी ऐसा नहीं होता। इकॉनमी में क्या होता है, जितना आपका खर्च होगा, एक्सपेंडिचर जितना ज़्यादा होता है इनकम से ज़्यादा, और आपका इससे क्या होता है कि फिस्कल डेफिसिट होता है, फिस्कल जो है गवर्नमेंट का बजट घाटे में चल रहा है कि आप अपने इनकम से ज़्यादा है ना, इनकम से ज़्यादा आप अपनी जो आउटगोइंग है खर्च ज़्यादा कर रहे हो, तो है ना सरकार के लिए या किसी भी नेशन के लिए आउटगोइंग एक्सपेंडिचर ज़्यादा होना फ़ायदेमंद रहता है rather than lower fiscal deficit. पता क्यों? क्योंकि क्या होता है कि जब आपका डेफिसिट ज़्यादा है ना, यानी घाटा ज़्यादा है, तो that means आपका जो पैसा है या तो इन्वेस्टमेंट में जा रहा है या किसी भी चीज़ में जो है कहीं ना कहीं पैसा लग रहा है, या आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है इम्पोर्ट कर रहे हो या ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है कहीं ना कहीं लेन देन कर रहे हो, जिसकी वजह से आपका डेफिसिट है। और डेफिसिट हमेशा इकोनॉमी को बना के रखता है, ठीक है, इकोनॉमी को हमेशा बना रखता है। तो राइटर यही बता रहे हैं कि लोअर फिस्कल कभी भी इकोनॉमी को बूस्ट नहीं करता, ठीक है, और लोअर जो है पुश नहीं करता, तो इसलिए जो है आपका इकोनॉमी ग्रोथ नहीं बढ़ती है, ठीक। तो राइटर ये बता रहे हैं कि 2024-25 में जो है आपकी आरबीआई की ग्रोथ है वो धीरे-धीरे जो है होप है कि बढ़ेगी। और सबसे बड़ी बात जो है अभी हमारे जो गवर्नर हैं आरबीआई के शक्तिकांत दास, उन्होंने ये बात बोली है कि अभी देखिए अभी जो नेशन है पूरा जो ग्लोब है वो एक डिसइन्फ्लेशन से निकल गया है। डिसइन्फ्लेशन मतलब इन्फ्लेशन, आपको पता है जो इंडिया का अभी इन्फ्लेशन है वो कम से कम चार परसेंट से ज़्यादा है। स्पेशली अगर आप फूड इन्फ्लेशन देखोगे तो वो कम से कम सात से आठ परसेंट है। और आपको पता है फूड इन्फ्लेशन जो है सिर्फ और सिर्फ इंडिया में ही नहीं है, ये पूरे ग्लोब में है, ठीक है, ग्लोब में है। उसी को तो राइटर ये बता रहे हैं, जो गवर्नर है उन्होंने ये बात बोली है कि जो इन्फ्लेशन है ना वो अब डिसइन्फ्लेशन हो रहा है। डिसइन्फ्लेशन यानी जो इन्फ्लेशन की बढ़ने की जो रेट है वो कम होती जा रही है, वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। अब, अब जो ग्लोब है वो निकलता जा रहा है उससे, ठीक है। तो ये एक्सपेक्ट है कि आरबीआई की जो पॉलिसी है इन्फ्लेशन को चार परसेंट तक मेंटेन करने की। अब जैसे आपको पता है कि आरबीआई ने बोला था कि प्लस और माइनस फोर टू सिक्स परसेंट ही जो है इन्फ्लेशन होना चाहिए, है ना। तो उस पर क्योंकि पहले तो ये था कि टू टू फोर परसेंट ही होना चाहिए प्लस और माइनस फोर। आरबीआई ने रिसेंटली बोला था कि फोर से टू टू फोर तो नहीं, तो एटलीस्ट हम फोर से सिक्स परसेंट प्लस और माइनस इसके बीच रखेंगे, ठीक।
तो आरबीआई भी ये बता रहा है कि आने वाले टाइम पे इसको हम इतना मेंटेन कर पाएंगे, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करें कि क्रिसल्स की जो, देखिए अभी क्रिसिल ने क्या बोला, अगर आप ऊपर देखोगे क्रिसिल ने बोला कि इस साल इंडिया का जो ग्रोथ है वो 6.8% तक रहेगा, लेकिन आरबीआई ये कह रहा है कि क्रिसिल से ज़्यादा ही हमने एस्टिमेट किया है और हमारा जो है 7% तक जीडीपी ग्रोथ रहेगा। किसने कहा है ये? आरबीआई ने कहा है, ठीक है। और हमारा जो इन्फ्लेशन है, महंगाई जो है वो 4% तक ड्रॉप हो जाएगी। हमारा टारगेट 4 से 6% तक था और हमारा इन्फ्लेशन 4.5% तक आ जाएगा। That means हम अच्छा अभी बैलेंस का काम कर रहे हैं। और ऊपर से हमारा जो क्रूड ऑयल है जो सबसे ज़्यादा इंपोर्ट होता है बाहर से और जिसकी वजह से हमारा इन्फ्लेशन, आपको पता होगा सबसे ज़्यादा फूड और फ्यूल में इन्फ्लेशन हमारा ज़्यादा होता है इंडिया के अंदर, और फ्यूल तो पूरा पूरा बाहर के इंटरनेशनल मार्केट पे डिपेंड होता है, है ना। तो राइटर कह रहे हैं कि इस पर हमने थोड़ा अब जो है धीरे धीरे वो अब हम इम्पैक्ट अच्छा करेगा ये। और दूसरी बात जो फूड के लिए इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, इन्होंने बोला है कि आने वाले छः महीने तक, सेकेंड हाफ तक हमारा एल नीनो का इम्पैक्ट रहेगा जिसमें बारिश कम होगी, लेकिन उसके बाद जो है लालिना का इम्पैक्ट आएगा जिससे बारिश अच्छी होगी, प्रोडक्शन अच्छा होगा, तो क्या होगा कि आपका जो फूड का प्राइस है वो कम होगा, ठीक है। और अभी जो है इन्होंने बोला कि फूड इन्फ्लेशन जो है अभी हमारे इंडिया में 7.4% है, ठीक है, जो कि पिछले लास्ट फर्स्ट ग्यारह मंथ तक ये बनी रही। और नॉन फूड इन्फ्लेशन जो बिना खाने के आइटम है वो सिर्फ और सिर्फ 4% है। सोचिए कहाँ 4 और कहाँ 7%, बहुत ज़्यादा है फूड इन्फ्लेशन अभी हमारे इंडिया में, ठीक। तो अभी इन्होंने बोला कि लेटेस्ट अगर फरवरी का जो डेटा है, that means नवंबर, दिसंबर और जनवरी के क्वार्टर्स का थर्ड क्वार्टर का जो डेटा है उसमें फूड इन्फ्लेशन 8% बताया है और नॉन फूड 2% बताया है, ठीक। और इसके अलावा इन्होंने बोला कि अगर कोर इन्फ्लेशन, कोर इन्फ्लेशन क्या होता है जिसमें हम फूड और फ्यूल को हटा दें, ठीक है, कोर इन्फ्लेशन होता है, और उसके थ्रू आप एक हेडलाइन इन्फ्लेशन निकाल सकते हो। और हेडलाइन इन्फ्लेशन में इन्होंने बोला है कि जो है 52 वीक्स में, बावन हफ्तों में 34 पॉइंट परसेंट रहा है आपका जो फूड इन्फ्लेशन है, ठीक है। तो फूड इन्फ्लेशन, तो इस तरीके से चीज़ें धीरे धीरे बढ़ रही हैं। और सबसे बड़ी बात जो है इन्होंने बोला है कि वो वॉलेटाइल हो रही है, सबसे ज़्यादा आपकी वॉलेटाइल हो रही है वेजिटेबल इन्फ्लेशन, ठीक है। कितनी पहले सत्ताईस परसेंट थी जनवरी तक और सबसे ज़्यादा अब हो गई है तीस परसेंट तक फेब्रुवरी में। तो फूड इन्फ्लेशन में अगर वेजिटेबल्स को देखोगे तो वो सबसे ज़्यादा वॉलेटाइल है। और आरबीआई ने भी ये चीज़ बोली है कि वेजिटेबल सबसे ज़्यादा वॉलेटाइल होता हुआ दिख रहा है क्योंकि ये एक शॉर्ट टर्म क्रॉप होता है, इसलिए इसके जो प्राइस है बहुत क्विकली हाइक होती है और क्विकली कम होती है, ठीक है। तो धीरे धीरे जो है इसका ये कम होगा। खैर इसके अलावा इन्होंने बोला है कि जो आपका फूड ग्रेन इन्फ्लेशन है वो अब जो है धीरे धीरे फरवरी की बात अभी तक अभी अभी फरवरी में हाईएस्ट आया है, 9.8 आया है फरवरी के क्वार्टर्स में, ठीक है, जो फोर्थ क्वार्टर का फर्स्ट वीक फर्स्ट मंथ था, ठीक। तो राइटर कह रहे हैं कि अभी धीरे धीरे जो है हमारा फूड जो है वो कम होगा, जो आपका इन्फ्लेशन है, डाउन सप्लाई शॉक जो है वो धीरे धीरे हमारी इम्प्रूव करेगी।
लेकिन देखिए यहाँ पे जो है आरबीआई ने ये भी बात, आपकी जो सेंट्रल बैंक है वो ये भी कह रही है कि डाउन सप्लाई इनकी पॉलिसी से तो नहीं हो सकता, ठीक है। आरबीआई की जो पॉलिसी है उससे आपका जो है डाउन सप्लाई वो ठीक नहीं हो सकता, लेकिन लेकिन सेंट्रल बैंक की जो पॉलिसी है उससे उनके जो नॉन फूड आइटम्स होते हैं जो बिना खाने के अंडर में नहीं आते हैं, जैसे आपका फर्नीचर हो गया या घर के कोई भी मटेरियल्स, वो सारे जो है उनकी पॉलिसी से, यानी इनके सेंट्रल बैंक के पॉलिसी से, क्योंकि ये रेट जो है वो कट करेंगे, उस हिसाब से पैसा बैंक को मिलेगा, उस हिसाब से जो लोन होगा वो भी सस्ते में मिलेगा। तो ओवरऑल जब कॉस्ट अगर कम पड़ेगी, इनको लोन इंटरेस्ट कम पड़ेगा, तो बनाने वाला भी जो कॉस्ट है वो ज़्यादा नहीं बेचेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से राइटर कह रहे हैं कि फूड पे तो नहीं हो सकता, लेकिन नॉन फूड में ज़रूर हम इस चीज़ पे जो है पॉलिसी सेंट्रल बैंक काम करेगी, ठीक है। और इसके अलावा इन्होंने बोला है अभी देखिए इन्फ्लेशन का सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है ना वो लोअर इनकम फैमिली को पड़ा है। अगर आप बात करोगे जो सबसे ज़्यादा लोअर फैमिली उनमें से बीस परसेंट जो नीचे लेवल पर रहते हैं या बिलो पॉवर्टी लेवल या इस तरीके से, तो उनमें है ना बीस परसेंट के जो अर्बन पॉपुलेशन है उसमें भी अगर आप बीस परसेंट अर्बन पॉपुलेशन देखोगे तो उनको फाइव परसेंट जो है five point five percent inflation face करना पड़ा। और बीस परसेंट वो लोग जो टॉप लेवल के हैं अर्बन में, जो अमीर हैं, अच्छे खासे फैमिली से हैं, उनको four point seven percent inflation face करना पड़ा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो अर्बन लोग हैं उनका जो कंजम्पशन बास्केट है ना वो बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि वो फूड पे ज़्यादा से ज़्यादा अपना खर्च करते हैं। और सेम ही ऐसा ही जो है आपका रूरल एरिया में रहा है, ठीक है। और इन्होंने बोला कि ये जो है दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक जो है ठीक हो जाएगा, ठीक। तो अब देखिए हाई आपका जो फूड इन्फ्लेशन है वो काफ़ी हद तक बढ़ता ही जा रहा है। तो यही सब चीज़ें हैं कि धीरे धीरे आपका कंजम्पशन कम होगा, धीरे से रेट ऑफ रेट कट होगी। देखिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक ग्लिम्स है, बाकी इसका डेटा हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से लंबे टाइम पे तो काम नहीं आने वाला है ना। तो बस एक देख लेना है कि क्या चल रहा है। और अब इन्होंने बोला कि नॉर्मल मानसून जो है वो सही रहेगा, हेल्दी एग्रीकल्चर बढ़ेगा और तो ऑटोमेटिकली आपका जो है रूरल कंजम्पशन भी बढ़ेगा और लोअर फूड इन्फ्लेशन भी हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम फ्यूल इन्फ्लेशन फ्यूल इन्फ्लेशन की अगर हम बात करते हैं तो अभी देखिए फ्यूल इन्फ्लेशन अगर आप ओवरऑल देखोगे तो वर्ल्ड लेवल पे भी 2024 में भी देखिए अभी जो है पर बैलर 80 से 85 डॉलर मिल रहा है, ठीक है। तो राइटर कह रहे हैं कि अभी एक मिनट, अभी जो है इनका आ, कम होना तो दूर की बात है, लेकिन अभी थोड़ा सा जो है ये जियो पॉलिटिक्स के वजह से, थोड़ा सा जियो पॉलिटिक्स के वजह से ये थोड़ा सा हाइक होने के चांसेस ज़्यादा हैं अभी अभी के टाइम पे। और अगर हम फेडरल रिजर्व जो आपका यूएस का सेंट्रल बैंक है, ठीक है, वो फेडरल रिजर्व और यूरोपियन का जो सेंट्रल बैंक है, इन्होंने अभी जो है अभी तक जो है उनके रेट्स हैं जो बैंक लोन देती है उसके रेट्स को कट नहीं किया है। इस वजह से उनका जो है हेडलाइन इन्फ्लेशन और कोर इन्फ्लेशन काफ़ी बना हाई बना हुआ है, ठीक है। और ये होप है कि मार्च में भी वो कम करेंगे, ठीक है। तो क्योंकि देखिए ये इंटरनेशनल लेवल पे ये जस्ट राइटर बता रहे हैं, लेकिन आगे अब देखते हैं हमारे इंडिया की भी क्या बात होती है। तो उसमें सेम उन्होंने बोला है कि जो फेडरल है वो आने वाले टाइम पे उनकी जो सर्विस प्राइस इन्फ्लेशन है उनकी, क्योंकि यूएस में सर्विस ज़्यादा है तो सर्विस प्राइस इन्फ्लेशन अभी उनका टू परसेंट है दो में, ठीक है। तो अभी देखिए एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो जो है आपके जून तक जो है आपके अमेरिका की फेडरल बैंक और आपकी जो यूरोपियन की है वो जून तक रेट कम करेंगे। तो लेकिन इंडिया की जो मॉनेटरी पॉलिसी है ना वो डोमेस्टिक कंडीशंस पे ज़्यादा बिलीव करती है या सॉरी डिपेंड करती है रेदर देन इंटरनेशनल के। आप ये बात लाइन याद रखिएगा, कहीं ऐसा एग्जाम में आ जाएगा कि आपके अगर फेडरल रेट जो है वो rate cut, interest rate cut करती है या यूरोपियन बैंक कट करती है तो इंडिया पे इम्पैक्ट पड़ता है। लेकिन पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी पे देखिए इम्पैक्ट पड़ता है, किस बेसिस पे पड़ता है, जैसे कि वहाँ पे क्या होता है रेट कट हो गया ना तो क्या होगा, लोन ईजिली मिलेगा, इन्वेस्टमेंट जो है कॉस्ट कम पड़ेगी, तो इंडिया में जितने भी अमेरिका के इन्वेस्टर्स हैं ना वो इंडिया को छोड़ के अमेरिका चले जाएंगे या इन अमेरिका में ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, एज़ कंपेयर इंडिया के। लेकिन अगर मॉनेटरी पॉलिसी की बात रही, ठीक है, प्लानिंग की रही, तो प्लानिंग पे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये डोमेस्टिक कंडीशंस को डिपेंड करता है कि डोमेस्टिक कंडीशंस कैसी है रेदर देन आपके यूएस की, ठीक। तो यही बात बता रहे हैं राइटर। तो आने वाले टाइम पे कम होगा। और अभी जो है एशियन बैंक्स ने भी कट नहीं करा है, सेंट्रल एशियन इकोनॉमिक्स जो है अब धीरे धीरे अपना सेकेंड हाफ में कम करेंगे। तो यही है फिस्कल डेफिसिट कितना कम होगा, बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन हाँ, बाकी राइटर ये बता रहे हैं कि अब पुअर मानसून और बहुत एक्सट्रीम वेदर इवेंट आ गया ऑयल, तो ऑयल प्राइसेस वगैरह बहुत ज़्यादा स्पाइक होने का चांसेस ग्लोबल में है, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल चलते हैं। देखिए इधर आइडिया पेज पे दो आर्टिकल्स हैं, एक एआई पे है, एक अभी हमारे जो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर है, फॉरेन अफेयर मिनिस्टर जयशंकर, उनका जो है विजिट हुआ है फिलीपींस में। तो चाइ-, चाइना के लिए एक मैसेज है, उसको बताते हुए एक अच्छा आर्टिकल है। देखिए एआई में तो अभी क्या है आपको बताओ, बहुत सारे आर्टिकल्स हमने एआई पे डिस्कस किया था, लेकिन अभी मा-, अभी मुद्दा क्या है, मैं एक बेसिकली स्टोरी बता देती हूँ सिंपली। अभी क्या है, देखिए एआई आपको पता है कि क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि ये जो है एथिकल चीज़ें फॉलो नहीं करता एआई जो है, एक मिनट है ना, आपने देखा होगा कि एआई जो है एथिकल चीज़ों को फॉलो नहीं करता। बहुत सारे जो हैं अभी ओपन एआई आया था, ठीक है, इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट का एआई था, जापान की कंपनी थी, यूएस की कंपनी थी या यूरोपियन की कंपनी थी। और अभी अभी हमने रिसेंटली पढ़ा भी था कि यूरोपियन यूनियन पहला ऐसा नेशन बना जो एआई पे जो है एक्ट लेके आया है, है ना। और अभी जो है वर्ल्ड लेवल के बहुत सारे कंपनीज पे बैन कर दिया है कि आप अभी एआई पे काम मत कीजिएगा क्योंकि ये एथिकली वॉयलेशन बहुत ज़्यादा करेगा, है ना। तो अभी रिसेंटली टाइम अभी क्या हुआ है कि न्यूयॉर्क टाइम्स जो है, न्यूयॉर्क टाइम्स आपको पता होगा, ठीक है, न्यूज़पेपर्स निकालते हैं, ब्लॉग्स वगैरह निकालते हैं, इन्होंने क्या है केस करा है ओपन एआई पे। ओपन एआई कंपनी जो है किस चीज़ को लेकर केस किया है, इन्होंने बोला है कि अभी आ, इन्होंने क्या किया है, अपनी एक एआई मॉडल को ना, देखिए हर एआई अपने लैंग्वेज पे चलता है, इसकी खुद की लैंग्वेज होती है, है ना। तो उस लैंग्वेज को बनाने के लिए एआई, ओपन एआई कंपनी ने क्या किया है, the Times of New York, the New York Times है ना, वो जो न्यूज़पेपर निकालता है, जो ब्लॉग्स निकालता है, तो उसकी एज it is हूबहू जिस तरीके से वो व्यू देता है, जिस तरीके से वो समरी निकालता है, उसकी कॉपी किसने करी है, इस एआई ने करी है, ठीक है। तो यही बात जो है इसमें न्यूयॉर्क टाइम्स पे केस किया है और एआई, ओपन एआई पे आ, एक मिनट, ओपन एआई पे आपकी जो न्यूयॉर्क टाइम है ना, इसने कॉपीराइट का इशू कर दिया है कि कॉपीराइट किया है कि इसने हमारे मटेरियल जो है अपने एआई को बनाने में यूज़ किया है, पहली बात। दूसरी बात जो है, दूसरा कोई भी कंपनसेशन या कुछ भी चीज़ जो है पैसा नहीं दिया कॉपीराइट यूज़ करने के लिए, ठीक। तो इस पर ये केस चल रहा है, यही एक पूरी स्टोरी है इस पर। तो अब ये एल एल एम जो आपका लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हैं इसको यूज़ करने के लिए है ना, तो यही है। बाकी इसमें कुछ आर्टिकल इसमें ऐसा है नहीं, इसको बस ये थोड़ा सा लैंग्वेज इस तरीके से बता दिया। और अब राइटर जो है यही बात हो रही है और इस पे केस चल रहा है कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने बार बार यही लगाया कि इतनी बड़ी कंपनी है कि नब्बे बिलियन की जो कंपनी है जीपीटी, इनकी ओपन जीपीटी है, ओपन ओपन एआई की जो चैट जीपीटी है, इनकी बिलियन ही नाइन्टी बिलियन है। इतनी बड़ी कंपनी होते हुए भी इन लोगों ने कॉपीराइट किया है। That means ये New York times of India के जो जैसे न्यूज़पेपर, जैसे फॉर एग्जांपल कोई बंदा न्यूज़पेपर निकालता है तो वो कॉलम्स बनाता है, उसमें व्यू देता है, रिव्यू देता है, उसकी समरी करता है ना, तो सेम इन लोगों ने अपने एआई को बनाने में भी ये मेथड यूज़ किया, उसको सिखाया है, ठीक है। तो इसी वजह से न्यूयॉर्क ने कहा है कि कॉपीराइट का वॉयलेशन है और हमसे परमिशन नहीं लिया। दूसरी बात, ना हमें कोई पैसा या कोई भी जो है पैसा नहीं दिया, मेन चीज़ तो इनको पैसा किया था, तो इसीलिए इसलिए इस पर केस किया गया है। अब देखिए ओपन एआई ने तो ये बात बोल दिया। अब जब ओपन एआई से पूछा गया तो उन्होंने कहा देखिए पहली बात हमने ऐसा कुछ लिया नहीं है, हमने जनरली नेट इंटरनेट से लिए हैं और न्यूयॉर्क टाइम्स हम पे केस इसलिए कर रहा है क्योंकि ये खुद जो है ओपन एआई के काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स को जो है क्या कर रहा है, हाईजैक कर रहा है, ठीक है। इसने ओपन एआई ने उल्टा न्यूयॉर्क टाइम्स पे क्लेम किया है, ठीक। और ये इनके यूएस के सुप्रीम कोर्ट पे केस चल रहा है और माइक्रोसॉफ्ट ने इस बारे में ये रिस्पॉन्ड करा है। देखिए ये तो वे सेम ऐसा ही क्लेम हो गया जब हॉलीवुड में आज से तीस चालीस साल पहले जब हॉलीवुड और अमेरिकन मूवीज़ में सबसे पहले वीडियो कैसेट रिकॉर्डर का यूज़ किया गया था ना, जिसमें वीडियो रिकॉर्ड होके आपके मार्केट में सेल होने लग गई थी। पहले तो ऐसा था कि मूवी थिएटर में देख के आओ, है ना, आपके पास रिकॉर्डिंग का कुछ नहीं मिलेगा। तो मार्केट में जब रिकॉर्डर्स आए थे ना, तो क्या होता है उसका भी वॉयलेशन, उनको उस समय भी केस किए गए थे, उसने उन्होंने बोला कि ये कॉपीराइट का वॉयलेशन है, ठीक है। लेकिन जबकि असल में इसने क्या करा था, हॉलीवुड को ख़त्म नहीं किया था, जबकि हॉलीवुड को आगे बढ़ावा दिया इस कैसेट रिकॉर्डर ने और एक न्यू मार्केट इमर्ज कर दिया रिवेन्यू के लिए, ठीक है। तो वही बात हो गई ये वाली बात तो कि एआई आ रहा है तो इसने जो न्यूयॉर्क टाइम्स ने आरोप लगाया है कि न्यूयॉर्क टाइम्स के जो तरीके हैं उसको ओपन एआई, ओपन की जो एआई है उस पर इन्होंने यूज़ किया है, ठीक है। तो ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से था उनके काउंटर पार्ट में, लेकिन जो यूएस की सुप्रीम कोर्ट है उसने इसको कैंसिल आउट कर दिया कि ये कोई बात नहीं हुई है। तो और इसके अलावा जो है अभी एक और चीज़ ये बताइए कि जब दो हज़ार तेईस में जब ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने बताया कि जब दो हज़ार तेईस में ओपन एआई अपने अपने काम कर रहा था तो उसने एपी करके एसोसिएट प्रेस करके एक वो है कंपनी, तो उसके साथ उसने लाइसेंस भी ली है ताकि वो उनकी न्यूज़ स्टोरीज़ वगैरह ले सके। तो इसी तरीके से न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा है कि हमें भी इस तरीके से लेना चाहिए था ना, अगर वो अगर आपको चाहिए तो आपको यहाँ पे पैसे या कंपनसेशन की बात करनी चाहिए कि आपका प्रोडक्ट हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें जो है कॉपीराइट्स का वो दे लीगली लाइसेंस लेना चाहिए था। तो ये एक मुद्दा है। तो इसमें हमें बेसिकली हमारे इंडियन पर्सपेक्टिव या हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से कॉपीराइट इंपॉर्टेंट हो जाता है। कॉपीराइट जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का एक कंपोनेंट है, तो आप इसको एक बार रिवाइज़ कीजिए, कॉपीराइट किस किस प्रोडक्ट पे लगता है, ठीक है। ये केस है। बाकी तो राइटर यही फाइनली कंक्लूजन में कर रहे हैं कि देखिए आने वाले टाइम पे एआई जितना जितना बढ़ता जाएगा उतने ज़्यादा ह्यूमंस की जितनी भी चीज़ें होंगी ना उसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा ही करेगा ये, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल में चलते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जो है, अभी हमारे जो एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं मिस्टर जयशंकर, इनकी विजिट रही है फिलीपींस पे। तो अब राइटर एक तरीके से ये कह रहे हैं कि फिलीपींस पे एक विजिट ना चाइना यानी बीजिंग को एक मैसेज है। क्यों मैसेज है? देखिए आपको पता होगा कि बड़े लंबे टाइम से ना, अभी रिसेंटली भी वापस न्यूज़ में था कि जो आपका साउथ चाइना सी जो है, साउथ चाइना सी जो है ना, उस पर फिलीपींस भी आता है, ठीक है, और भी नेशंस हैं, स्पेशली फिलीपींस का ज़्यादा मेजॉरिटी है। चाइना कह रहा है पूरा साउथ चाइना सी जो है ना वो मेरा है, ठीक है, इस वजह से वापस डिस्प्यूट में रहता है फिलीपींस और चाइना। तो वहाँ पे जो है अभी रिसेंटली फिलीपींस में विजिट रही है, तो उस पर आर्टिकल बता रहे हैं क्या है, देख लेते हैं। देखिए राइटर कह रहे हैं 2021 की बात से शुरू कर रहे हैं। राइटर कह रहे हैं कि ये बात 2021 की थी जब चाइना क्या कर रहा था ना, अरुणाचल के प्रदेश के बहुत सारे रीजन, आपको पता हो कि अरुणाचल प्रदेश जो हमारा नॉर्थ ईस्टर्न पोर्शन में जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है ना, इसमें बहुत सारे रीजन जो है चाइना ने अपने साथ क्लेम कर रखे हैं। तो उनमें क्या कर रहा था, वो नाम चेंज कर रहा था, ठीक है, इंडिया के नेम है उन सिटीज़ में, तो वहाँ पे ना इन्होंने क्या करना शुरू किया था, तो चाइनीज़ के नेम रखना शुरू कर दिया। तो उसी चीज़ को देखकर जो आपके इंडिया के मीडिया सोशल एक्टिविस्ट थे, इन्होंने क्या करा, कुछ नेशन, कुछ जो आपके मेनली जो तिब्बत और जो आपके चाइनीज़ उसके अरुणाचल प्रदेश के आसपास के जो नेम थे उसको इंडियंस के फॉर्म में रखा, जैसे बीजिंग या फिर चाइना के खुद के नाम जो है उसको चेंज किया, जस्ट फॉर मजाक के लिए किया था वो राइटर ऐसा यूज़ कर रहा है। जैसे बीजिंग को इन्होंने बोला भुजनगर करके, है ना, Lhasa become the Lakshmangarh, they also फिर शंघाई, शंघाई जो सिटी है उसको इन्होंने शांगीपुर करके बोल दिया, नंजियांग करके जो है उसको नंदीगढ़ बोल दिया, और युआन को यानमपुरम कर दिया, और चेंगू चेंगदू को न्यू चंडीगढ़ कर दिया, हुबई को हनुमानगढ़ कर दिया, गंगजाओ को गांधीनगर कर दिया। ये सिर्फ और सिर्फ फ़नी एक्टिविस्ट के लिए था, टिट फॉर टैट दिखाने के लिए कि अगर तू अपना हमारा नाम चेंज कर रहा है तो हम भी तेरा नाम बदल सकते हैं। जिस सोशल एक्टिविस्ट कोई ऐसा वो नहीं था कि गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा किया है, ठीक है। तो राइटर यहाँ बता रहे हैं, देखिए, और अभी चाइना ने भी इसमें क्या किया था कि इन्होंने जोग्राफिकल नेम जो जंग जैंग जैंगनन है, ठीक है, अब देखिए तो चाइना है उसने क्या किया, अरुणाचल प्रदेश को एज अ जैंगनन करके उसने रीनेम करा, ठीक है। इसी तरीके से उसने 2017 में अरुणाचल प्रदेश के छः नामों को चेंज किया और 2021 में उसने 15 प्लेसेस को, 2023 में 11 नेम और 2024 में टोटल 11 प्लेसेस और 11 इसमें से 11 रेजिडेंशियल हैं और 12 माउंटेन्स, 4 रिवर्स, 1 लेक और 1 माउंटेन पास और इवन पीस ऑफ लैंड है जिसके नेम चाइना ने अपने अकॉर्डिंग करे हैं ये, ठीक है। तो एक्सटर्नल मिनिस्टर जो हमारी है गवर्नमेंट, उन्होंने बात बोली है कि देखिए ये हमेशा से जो ये तमाशा चलता है चाइना की तरफ से, उसको कभी भी एक्सपेक्ट नहीं, एक्सेप्ट नहीं करते हैं, डिसमिस ही करते हैं।
ठीक है। और स्पेशली इवन जो अरुणाचल प्रदेश का नाम भी जो जैंगंग करा उसको भी हमने कैंसिल आउट किया है, ठीक है। ये किसने बोला? एक्सटर्नल मिनिस्टर्स के जो स्पोक्स पर्सन मिस्टर राधे जायसवाल हैं, इन्होंने ये बात बोली, ठीक है। क्योंकि देखिए अगर आप चाइना की बात करोगे ना तो ये अभी की आदत नहीं है, पुरानी आदत है, सिविलाइजेशन की पहले से ही है कि ये लोग इसी तरीके से हिस्टोरिकल मोमेंट क्रिएट करते हैं। जैसे इन्होंने ना एक इनका एक हिस्टोरियन फिगर का नाम यूज़ किया राइटर ने, जेहंग करके। जेहंग ये ना नाइनटीन सेंचुरी से पहले के इंसान थे, उनकी एक उनकी लिखी हुई एक नॉवल थी जो नाइनटीन सेंचुरी में जाके फेमस हुई। तो नाइनटीन सेंचुरी में जब ये नॉवल फेमस आई, बाहर आई कि इन जेहंग के द्वारा लिखा गया, तो उसमें इन्होंने क्या किया, जो जो इन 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 नॉवेल्स का, इनके द्वारा लिखे हुए नॉवेल्स का यूज़ किया गया रूट और डेस्टिनेशन को देखने के लिए। तो इन्होंने पता है क्या क्लेम किया, इन्होंने कहा कि है ना फिफ्टीन सेंचुरी में, है ना, फिफ्टीन सेंचुरी में जो जहन है ना, ये श्रीलंका के कोस्ट पे जो है विजिट करने गए थे और इवन अरुणाचल प्रदेश में भी विजिट कर रहे थे इन्होंने। और ये चीज़ जो है हमारे नॉवेल्स की, जो जहन की जो नॉवल है इसमें लिखी हुई है, ठीक है। और सेम अरुणाचल प्रदेश में तो इन्होंने ये क्लेम किया कि जेहंग जो है अरुणाचल प्रदेश आए थे, यहीं से इन्होंने श्रीलंका क्रॉस करने के लिए यूज़ किया था ये वे। और that means हमारे जो लोग हैं, हमारे जो एंसेस्टर्स हैं, उनके कहीं ना कहीं जो ग्रेव है, यानी उनका जो ग्रेव है, डेथ के बाद जो ग्रेव होती हैं, उसको भी यही कहीं ना कहीं दफनाया गया है, पक्का ये इसमें मिलेगा। तो हमारे पास राइट टू वर्शिप का अधिकार है, ठीक है। ये चाइना ने क्लेम किया है अरुणाचल प्रदेश पे, ठीक है। तो आपको भी खुद ये बहुत ज़्यादा राइटर बता रहे हैं कि सेंसलेस साउंड होता है और आज के टाइम पे तो बिल्कुल ही, लेकिन ये चाइना का एक तरीके से वेपन है एक्सपांशन करने का। और देखिए चाइना ने ये फिफ्टीन सेंचुरी का जो एग्जाम्पल देखा, चाइना के श्रीलंका के जो कोस्ट पे हमनटोटा, आपने न्यूज़ में भी देखा होगा कि हमनटोटा जो आपके श्रीलंका के ईस्ट कोस्ट में आता है, इंडिया ओशन के पन्नार के पास, Mannar sorry Mannar, gulf of Mannar के पास आता है हमनटोटा, उसके पास जो है अपना हब बैठा लिया है, ठीक है। तो एक तरीके से ये एक्सपांशन करने का, ये किसी एरिया को हड़पने का मॉडर्न टाइम पे एक तरीका है चाइना का, ये बोलते हुए कि हमारे एंसेस्टर्स गए थे, हम जानते हैं इस चीज़ को। इस तरीके से सेम इसने अरुणाचल प्रदेश में भी किया है, ऐसा राइटर बता रहे हैं, ठीक। खैर इसके साथ साथ जो है राइटर ये बता रहे हैं, जो हमारे जयशंकर हैं उन्होंने अभी क्या है लास्ट वीक मार्च में, अभी लास्ट जो मार्च गए उसमें फिलीपींस को इन्होंने विजिट किया। और आपको पता है कि चाइना और विजिट चाइना और फिलीपींस के बीच में भी काफ़ी टसल चल रहा है, फिलीपींस और चाइना के बीच में रिगार्डिंग साउथ चाइना सी को लेकर, ठीक है। क्योंकि चाइना कहता है कि साउथ चाइना सी पूरा मेरा है, है ना, इसका पूरा रिसोर्स मेरा है तो मैं यूटिलाइज़ करूँगा। तो उसमें फिलीपींस की तरफ इंडिया ने सपोर्ट करते हुए बोला है। और लेकिन हमेशा क्या होता है कि इंडिया ना अपने आप को एक्सपैंड करने में हमेशा से जो है अवॉइड करता आया है। That means ज़्यादा इंटरफेरेंस डायरेक्टली तो नहीं करता वो कभी भी। अब जैसे उसके क्वाड्स के मेंबर्स हैं, जैसे क्वाड्स के जितने भी, जैसे फॉर एग्जांपल अमेरिका है, यूएस है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, तो ये लोग जो मेंबर्स हैं ये सारे, और इंडिया है इसमें, अमेरिका और यूएस एक साथ बोल दिया, तो इंडिया ये क्वाड्स के मेंबर हैं जो इस चीज़ के लिए बनाया था कि चाइना को काउंटर करना है, है ना। तो ये लोग भी मिलकर जब इंडिया को बोलते हैं डायरेक्टली आने के लिए, तो इंडिया डायरेक्टली नहीं आता सीधे ही तौर पर, है ना। तो सेम फिलीपींस में भी नहीं आया, लेकिन हाँ फिलीपींस के केस में इंडिया ने जो हमारे एक्सटर्नल मिनिस्टर मिस्टर जयशंकर ने ये बात बोली है कि देखिए लेकिन हम इंडिया जो है फिलीपींस के साथ है और हमेशा इसके साथ रहेंगे, ठीक है। तो अब और इन्होंने एक बात बोली कि हम जो है पूरे उसके जो प्रोसेस होगा फिलीपींस की तरफ से हम उसमें भी सपोर्ट करेंगे। और सबसे बड़ी बात जो है मिनिस्टर ने बोला कि जो अनक्लॉज 1982 है, आपको पता है कि जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी नेशन है, मैंने आ, कट, आ, जो वो वाला कच्चा तीवू वाला इशू है उसमें भी बताया था, जैसे कोई नेशन है, अनक्लॉज क्या है, ये कोई नेशन है मान लीजिए, ठीक है, ये इंडिया ही है। अब इंडिया की नेशन की जो लैंड है, लैंड से ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक क्या होता है, कोई भी नेशन जो है इंटरनेशनल लेवल पे ये अनक्लॉज का रूल लागू होता है। मैं इंडिया का एग्जाम्पल बता रही हूँ, इसमें ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक क्या होता है कि आप जो है अपनी फिशिंग कुछ भी एक्टिविटी कर सकते हो, लेकिन इस ट्वेल्व से लेकर आने वाले बाकी 222 नॉटिकल माइल तक होगा ना, इसके बाद ये इंटरनेशनल लाइन शुरू हो जाता है 222 नॉटिकल माइल तक। इसमें क्या होता है कि आप, अरे यार एक मिनट, देखिए ये जैसे ये इंडिया मान लीजिए, यहाँ इसका ट्वेल्व नॉटिकल माइल है, ठीक है, और ट्वेल्व के बाद यहाँ इसका 222 नॉटिकल माइल है, ठीक, इसके बाद ये आपका हाई सी शुरू हो जाता है। लेकिन ये देखिए ये यहाँ तक तो आपका इंडियन इंडिया की जो देखिए इस ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक आपके जो इंडिया इसके इधर साइड पूरे आपके जो इंडिया के लोग हैं या किसी भी कंट्री के ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक अपना सारा फिशिंग सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद आपका जब इंटरनेशनल, क्योंकि यहाँ से लेकर ये पूरा इंटरनेशनल लाइन शुरू हो जाता है, इंटरनेशनल सी शुरू हो जाता है, लेकिन यहाँ से ट्वेल्व नॉटिकल माइल से 222 तक अगर आपको कुछ भी काम करना है, इस बीच अगर काम करना है, फिशिंग वगैरह करना है, कुछ भी रिसर्च करना है, तो इस बीच जितने भी कंट्रीज़ आएंगी ना उन सबसे आपको पूछना पड़ेगा, इसके सराउंडिंग में जितने भी कंट्रीज़ हैं उनको बताना पड़ेगा कि आप क्या रिसर्च कर रहे हो, कुछ भी अगर फिशिंग कर रहे हो तो सामने वाली सरकार या सामने वाली गवर्नमेंट या कोई और गवर्नमेंट को भी इंडिया को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। 222 नॉटिकल माइल, लेकिन 222 नॉटिकल के बाद आपका हाई सी शुरू हो जाता है। हाई सी में क्या होता है कि आप जैसे आप हो चाहे कोई और कंट्री जो इस स्पेरिकल में था वो हाई सी में जाके अपने मन मर्जी से जो है फिशिंग कर सकता है, रिसर्च कर सकता है, इसमें कोई परमिशन नहीं होता। यही है आपका अनक्लॉज 1982, ठीक है। तो इसी चीज़ का जो है वायलेशन कहीं ना कहीं चाइना करता है, ठीक है। तो राइटर जो है इंडिया जो है इसको याद दिलाते हुए कह रहा है कि देखिए इसमें जो है इंडिया हमेशा फिलीपींस के सपोर्ट में है और इन फिलीपींस को अपनी सोवरेनिटी को मेंटेन करके रखनी चाहिए। और अभी जो है अभी जयशंकर ने जो है फिलीपींस के जो मिनिस्टर हैं जिसे प्रेसिडेंट हैं मिस्टर फर्नांड मैक्रो, उनसे भी बात करी थी कि आप जो है साउथ चाइना के डिस्प्यूट में अपने आप को आगे रखिए। और सबसे बड़ी बात जो है अब याद रखिए 2016 में साउथ चाइना सी का जो ये डिस्प्यूट एक बार वापस हेग बेस्ड जो पार्लियामेंट है, हेग बे हेग बेस्ड परमानेंट कोर्ट में भी ये केस गया था, तो कोर्ट ने भी हेग बेस्ड ने ये बोल दिया था कि चाइना जो है वो क्या कर रहा है, वॉयलेशन कर रहा है अनक्लॉज का, तो ये वैलिड नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपके जयशंकर जी हैं, याद दिला रहे हैं फिलीपींस को, तो हेग का जो डिसीजन था वो रिमेन करिए आप, फिलीपींस का ही है वो location South China Sea, China जो है इंटरप्रेट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक। खैर इसके बाद इन्होंने एक और बात ये बोली है कि फिलीपींस में जो है वो एज अ चार्टर मेंबर भी बनने की कोशिश करेंगे ताकि जो है चाइना का एग्रेशन जो साउथ चाइना सी पे है उस पर वो कहीं ना कहीं अगेंस्ट दिखाते हुए दिख रहे हैं इंडिया की तरफ से, ठीक है। और ये भी बोला है इंडिया ने कि अगर कोई भी कॉन्सिक्वेंसेज, देखिए हम फिलीपींस का सपोर्ट करने के लिए रेडी हैं और what ever consequences जो भी आएगा हम उसको फेस करने के लिए तैयार हैं। तो राइटर ये बता रहे हैं कि इंडिया की तरफ से अनक्लॉज के लिए चाइना के अगेंस्ट में ये बहुत बड़ा बोल्ड एक डिसीजन आया है अभी रिसेंटली, ठीक है। और दूसरी बात जो है अब अब रिसेंटली मीटिंग भी हुई है, तो अब राइटर बता रहे हैं कि चाइना ने है ना 2016 का जो है लास्ट ईयर लास्ट ईयर दो कहाँ सोचिए हेग का जो हेग परमानेंट कोर्ट है उसका 2016 में डिसीजन आया था कि चाइना वॉयलेट कर रहा है साउथ चाइना के सी के अनक्लॉज रूल को। अब जाके वो पिछले लास्ट ईयर जो है चाइना ने क्या कहा है कि चाइना जो है अब फॉलो कर रहा है साउथ चाइना सी के जो सोवरेनिटी है फिलीपींस की। तो राइटर कहीं ना कहीं ये बता रही है इसलिए हुआ है क्योंकि पिछले साल जो है फिलीपींस के, ठीक है, पिछले साल फिलीपींस के जो प्रेसिडेंट हैं कौन है, ये हैं एनरिक मनालो, ठीक है। एनरिक मनालो की विजिट जो है इंडिया में रही थी, किस लिए, बायलेटरल डायलॉग्स के लिए, ठीक। तो इसी वजह से जो है अब चाइना को ये दिखा कि इंडिया जो है फिलीपींस की तरफ बढ़ रहा है, तो चाइना ने कहा कि हाँ ठीक है, मैं हेग का जो कैंसिल है, हेग का जो लॉ है या जो डिसीजन है उसको मैं फॉलो कर रहा हूँ, मैं साउथ चाइना सी में एग्रेसिव नहीं होऊंगा। तो काइंड ऑफ जो है राइटर ये बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं इंडिया का जो है शिफ्ट फिलीपींस की तरफ बढ़ते हुए ये जो चीज़ है खरे नहीं उतर रही किसको, चाइना को खरे नहीं उतर रही है, है ना। और लेकिन जो है यहाँ पे आपकी ग्लोबल टाइम्स ने ये बात बोली है कि अभी जो इस महीने, अभी मार्च में जो 2024 में विजिट हुई है जयशंकर की, कहाँ पे, फिलीपींस में, तो ये कोई पॉलिटिकल नहीं है, डिप्लोमेटिक पर्पस से नहीं है, ये तो सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि इंडिया जो है ये चाह रहा है चाइना के, चाइना जिन जिन नेशों को, जिन जिन नेशंस को टेरिटोरियली प्रॉब्लम दे रहा है उन सबको आपस में जोड़ने का काम कौन कर रहा है, इंडिया कर रहा है, ठीक है। तो अब देखिए, और यही बात है कि राइटर बार बार बता रहे हैं कि चाइना का जो है ये चीज़ डाइजेस्ट नहीं हो रही या बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा कि इंडिया का जो है फिलीपींस की तरफ बढ़ना, लेकिन इंडिया ने अपनी तरफ, चाइना ने अपनी तरफ से ये वर्डिक्ट बोला है, स्पोक्स पर्सन ने, उनकी तरफ से ये बात निकली है।
से ये बात निकली है कि चाइना ये कहना चाह रहा है कि इंडिया को लगा कि मैं ना फिलीपींस के इस मुद्दे में बंधा रहूँगा और मैं ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज और यहाँ पे जो है जितनी भी चीज़ें हैं उसको एक्सप्लॉइट करूँगा और इंटरनेशनल कम्युनिटी पे मेरी इमेज जो है ख़राब होगी। इससे क्या होगा, चाइना जो है इंडिया की इन चीज़ों में उलझा रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, ये किसने बोला है, चाइना की तरफ से बोला है। तो that means writer ये बताना चाह रहे हैं, अब चाइना के इस वर्डिक्ट से ये तो कन्फर्म हो गया कि इंडिया का इंटरेक्शन फिलीपींस से या चाइना के जो भी अगेंस्ट नेशंस है उनसे होना चाइना को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। तभी तो उसने ये बात बोली है कि चाइना, इंडिया सोच रहा था कि मैं इसमें बिजी रहूँगा, तो इस काइंड ऑफ इस तरह की चीज़ें हैं जो है। अब खैर जो है इंडियन गवर्नमेंट यही बात बता रही है। अब देखिए राइटर यहाँ बता रहे हैं कि इंडिया बहुत एक रिस्पॉन्सिबल नेशन है, ये वॉर मॉन्गर नहीं है, ठीक है, और ये हमेशा रिस्पॉन्सिबल और इन्फ्लुएंशियल की बात करता है ग्लोबल अफेयर्स में। और अभी रिसेंटली क्या हुआ था कि यूएस और यूएस के जो प्रेसिडेंट है जॉय बाइडेन और उनके जो चाइनीज़ के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग है, उनकी बात हुई थी कॉल पे। तो शी जिनपिंग ने तीन गुड, तीन चीज़ें बताई गुड रिलेशनशिप के लिए। उन्होंने कहा सबसे पहला तो हमें पीस मेंटेन करना है, दूसरा हमें जो है प्रायोरिटाइज करनी चाहिए, स्टेबिलिटी को प्रायोरिटाइज करनी चाहिए, तीसरी क्रेडिबिलिटी को, that means trust या वर्दीनेस को हमें जो है प्रायोरिटी देनी चाहिए। तो जो है ना इंडिया है वो यही बात चाइना से एक्सपेक्ट कर रहा है और चाइना से हर ग्लोबल का नेशन एक्सपेक्ट कर रहा है कि आप जो यूएस से एक्सपेक्ट कर रहे हो ना, आपसे बाकी लोग भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इवन इंडिया कह रहा है कि चाइना, चाइना के साथ और भी नेशन जो है रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर को फॉलो करना ज़रूरी है, जिसकी वजह से एक पीस मेंटेन बना रहे हैं, ठीक है। तो ये लास्ट आर्टिकल था।